और ये बात मैं लड़कियों से कहना चाहता हूँ कि भाई देख लेना जो लड़का किसी समाज से नफरत करता हो उन्हा अच्छा पती बन सकता है ना प्रेमी बन सकता ना भाई बन सकता हूँ देख लेना ऐसे किसी लड़की से आईटी सेल वाले से शादी मत कर लेना भाई बता रहा हूं ध्यान से पता चला कि दहेश तो नहीं देना चाहिए माब आपने चोरी छुपे कुछ पैसा दिया लाखो रुपे भी गया है और मिल गया नफरत करने वाला तो वह प्रेमी नहीं सकता कि इनसान से मुखबत ना करो और कहो कि हम मिट्टी से मुखबत करते हैं हम मिट्टी से मुखबत इसलिए करते हैं कि उस मिट्टी में बसने वाले इनसानों से भी मुखबत करते हैं ये बात ध्यान रखिएगा आज इन दौर में बीजेपी के आईटी सेल के प्रभारी हैं विक्की मित्तल फेस्बुक पे उन्होंने क्या लिखा कि गोटसे जी की पिस्टॉल की निलामी करवा दी जी यह पता चल जाएगा देशवक्त थे की आतंक वादी थे हम यहां पर आ गए हैं गांधी को मारने वाले के लिए ताली बजा के आप हिंदुस्तान नहीं बना सक जिस देश में गांधी के हत्यारे को देश्भक्त कहा जा रहा है तो गांधी क्या आतंक वादी थे अब हम यहां पर आ गए हैं क्या हम आपने उनको वोट दिया तो इसकी सजा इतनी दी जाएगी आपको कि आपको मुर्खों के जुंड में बदल दिया जाएगा कि एक वोट देने के बदले आप कितना प्यार करते हैं प्रधान मंतरी को लेकिन उसके बदले में आपको उस जुंड में बदला जा रहा है कि आप गांधी के हत्यारे को गोट से जी कहें थोड़ा साफधान रहिए हो क्या रहा है इस देश में और वो फेस्बुक पे लिख ये मान के चलता है कि आप में अपनी बुध्धी स्थगित कर दिया आप में बुध्धी नहीं है मैं नहीं मानता है मैं उनके वोटर को बहुत सम्मान से दि ignoring हूं मुझे मालूम है कि वो इक अलग तरीके से सोच रहे हैं लेकिन उनसे वोट देते हैं उनसे बदला नही उनको सजा किस बात की दी जा रही है कि उनसे ये कहा जा रहा है अब चुकि तुम उनको वोट देते हो तुम अब मुसल्मानों से नफरत करने लगे हो तो चलो अब गोडसे को भी गोडसे जी बोलो फिर मालूम नहीं अगले बार आप आपसे क्या कराएंगे आपके हाथ में बम दे देंगे कहेंगे जाके फट जाओ कहीं पे तुम नौकरी मत मांगो ये मत कीजिएगा ये मत कीजिएगा ये शर्म की बात है कि हमारे देश में गांधी की हत्या होई और ये उससे भी जादा शर्म की बात है कि एक राजनितिक दलका कारेकर तक फेस्बुक पे लिख रहा है गोटसी जी कि पिस्टॉल निलामी कीजिए तो खरीदने वाले लोग आ जाएंगे और उसके दो करोर देके साबित हो जाएगे दिश्वक्त है गांधी की लाठी की कोई कीमत नहीं है दोस्तों कोई कीमत नहीं है उनकी लाठी की उस लाठी को उन्होंने कभी किसी पर नहीं चलाई तो ये मत होने देना हाला कि अब देर हो चुकी है अब तुमारे पास करने के लिए कुछ है नहीं फिर भी बता रहा हूं कि आपको एक रोबोट में बदल दिया गया है गलत गलत सुचनाओं से भरके अब आपसे सिर्फ दो ही काम लिये जाएंगे समुदाय के नाम पे धर्म के नाम पे आपको एक जुंड में बदला जाएगा कि आप जाओ उसको माराओ पहलू खान को या फिर आप सुबोत कुमार सिंग को मार के आओ उसे भी इंसाफ नहीं मिला सुबोत कुमार सिंग को भी इंसाफ नहीं मिला पहलू खान को भी इंसाफ नहीं मिला ये आप समझ रहों कि क्या हो रहा है समझ रहें इस बात को अच्छे से समझिएगा गुसे में मत समझेगा कोई फाइदा नहीं है दोस्तों इसलिए आपका मीडिया जो है मैं थोड़ा भटक के कह रहा हूँ कहना जरूरी है फिर मौका नहीं मिलेगा आपसे आपका मीडिया अब आपसे बदला ले रहा है जब तक आप अपने आपको अलर्ट नहीं करेंगे एक्टिव नहीं करेंगे यह मैं क्यों कहता हूँ कि आप इन अख़बारों को पढ़ना बंद कर दीजे इन ट्यानलों को देखना बंद कर दीजे और पैसा प्रधान मंतरी रहत कोश में दे दीजे यह मैं इसलिए इस उमीद में कहता हूँ कि आप दबाओ डालेंगे तभी मीडिया स्वतंत्र होगा तभी मीडिया स्वतंत्र होगा